हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं oats के चीला, या तो आप इसे oats के पैनकेक भी कह सकते हैं। ये विटामिन्स और ख़ास करके fiber से भरपूर होते हैं और टेस्ट में एकदम लाजवाब। आप ये चीले किसी को भी और कभी भी बना के दे सकते हैं। हार्डली 10 से 12 मिनट में ये तैयार हो जाते हैं। डायबिटीज़ के लिए और जो वेट लॉस कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और आज हम इसे बिना प्याज और बिना लहसुन के प्रिपेयर करेंगे। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। healthy oats chilla बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे oats. तो मैं यहाँ पे एक कप oats ले रही हूँ। इसको मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक ड्राई रोस्ट करूँगी। आप चाहे तो डायरेक्टली बिना रोस्ट करके भी उसे यूज़ कर सकते हैं। दो से तीन मिनट के बाद आप देखोगे तो इसमें से एक अच्छी अरोमा और फ्रेगरेंस आने लगेगी। तो वो साइन है कि आपके oats रेडी हो चुके हैं। अब इन्हें आप निकाल देंगे एक प्लेट में और इन्हें थोड़ी देर के लिए ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद हम इसे ग्राइंडर जार में ले लेंगे और बिल्कुल भी फाइन नहीं पर थोड़ा सा कोर्स ग्राइंड कर लेंगे ताकि इसका टेक्सचर बना रहे। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अभी इसमें ऐड करेंगे Sooji, इससे बहुत अच्छा टेक्सचर आएगा। साथ ही में जाएगा इसमें Besan. Besan बहुत अच्छा बाइंड करेगा इस चीले को और एक फ्लेवर भी देगा। अब इसमें डालेंगे दही एक चौथाई कप। दही के बगैर भी आप चीला बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक कप के करीब पानी डाल रही हूँ। अभी सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दही के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए फिर हमें उसमें डालना है पानी। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अगर आपके पास टाइम कम रहा तो आप पाँच मिनट के बाद भी चीले बना सकते हैं। 10 मिनट के बाद आप देखोगे तो Sooji और oats अच्छी तरह से फूल गए हैं, पर अभी हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हम इसमें Veggies भी डालने वाले हैं, तो वो भी थोड़ा पानी छोड़ेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो हरी मिर्च को बारीक टुकड़ों में कट करके, आधा इंच अदरक को भी छोटे टुकड़ों में काट कर लिया है और आठ से दस करी पत्ता को हाथों से तोड़ के डालेंगे। इससे बहुत अच्छी फ्लेवर्स आएगी इसमें। अभी यहाँ पर मैं एक कप चॉप्ड किया हुआ गाजर ले रही हूँ, चॉपर में चॉप किया है। हो सके तो सब्जियाँ बारीक करके ही इस्तेमाल करें। एक चौथाई कप धनिया लिया है और एक बड़ा बाउल पालक को बारीक कट करके लिया है। सब्जियाँ आप आपके पसंद के हिसाब से ऐड कर लें और आपको पसंद है तो आप ऑनियन भी उसके अंदर डाल सकते हैं। अभी इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच कच्चा जीरा, स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर ले, लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। आप हल्दी पाउडर डालना चाहते हैं तो ये स्टेज पर डाल सकते हो। अभी सारी चीज़ों को पहले अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि हमें पता चले कि कितना पानी ऐड करना है। फ़िलहाल मैं एक कप पानी डाल रही हूँ, जितनी ज़रूरत रहेगी इस हिसाब से पानी डालेंगे। तो टोटल हमारा दो छोटे कप पानी गया है। ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। मिक्सचर अब बिल्कुल रेडी है।
अब एक नॉनस्टिक पैन लेंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। हमारा पैन गर्म हो चुका है। अब चीले का बैटर इसमें डालें। मैं बहुत ज़्यादा बड़े चीले नहीं बना रही हूँ, मीडियम साइज़ के ही बना रही हूँ। आप भी मीडियम साइज़ के बनाएं तो पलटने में आसानी रहेगी। थोड़ा थोड़ा बैटर डालकर ऊपर से स्प्रेड करते हुए फैलाएं। चीले गोल हो या ना हो, पर इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है और वही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल देंगे। अब मैं इसे ढककर पकाऊंगी दो से तीन मिनट तक। आप देख सकते हैं दो मिनट के बाद उसकी ऊपर की सारी सरफेस ड्राई हो गई है। तो अब हम इसे बहुत ही हल्के हाथों से बहुत ही प्यार से पलटा देंगे। तो देखिए इसका कलर भी अच्छा आया है। अब फिर से दूसरी साइड भी दो से तीन मिनट के लिए उसे कुक करेंगे। ये बहुत ही मज़ेदार और डिलीशियस oats chilla बनते हैं। तो लीजिए दो से तीन मिनट के बाद हमारा ये दूसरा साइड है वो भी कुक हो गया है, बिल्कुल रेडी है। तो उसे अब निकाल लेंगे एक सर्विंग प्लेट में। इसी तरह से आप अपने सारे healthy oats चिलास को बना लीजिए। तो ये लीजिए, ये तैयार है आपके oats chilla. आप इसे धनिया पुदीना की चटनी, टमाटो केचप या तो नारियल की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। चाय के साथ भी ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। बच्चों को लंच बॉक्स में देने के लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाएं और एंजॉय कीजिए आपकी पूरी फैमिली के साथ। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि जब भी मैं कोई हेल्दी रेसिपी पोस्ट करूं या तो नॉर्मल रेसिपी पोस्ट करूं आपको सबसे पहले मिले देखने को। तो मिलती हूं आपको ऐसी नई रेसिपी के साथ। Till then take care and thanks for watching.